करोडों की लेवी वसूलने वाले नकसलियों को जारखन पुलिस अपना भाई मानती है, कहा नकसल समाच की उपज है जी हाँ आप चौकिये नहीं, ये बाती कोई और नहीं बल्कि जारखन के एक प्रशिक्चूट डियेसपी का मानना है कि नकसली हमारे भाई हैं, उनका ये बयान तब आया जब जारखन में नकसलियों की गतविधियां काफी बढ़ी हुई है आए दिन नकसली अपनी उपस्तिती को दर्शाते हुए आगजनी और लेवी की वसूली जैसे गतविधियों को बढ़ा दिये है जारखन पुलिस ने दो दिन पहले ही लेवी की राशी उगाही करके उडिसा की ओर जार है दो नकसल सहयोग्यों को गरफतार कर जेल भेज दिया है नकसलियों के बढ़ते वारदातों पर घागरा थाना प्रभारी का कुछ अलग ही मानना है जी हाँ जारखन में पढ़ती नकसली वारदातों पर गुमला जिली के घागरा थाना प्रभारी के रूप ने योगदान करने वाले प्रशिच्चों डियेसपी प्रदीप प्रडव ने पूछा गया तो उन्होंने कहा कि नकसल हमारे समाज की दीन है ये हमारे समाज की उपज है कही न कहीं दबे कुछले लोगों की विजार धारा जो कहीं न कहीं उनको गवर्मेंट की कुछ सहायता नहीं मिली या किसी ने किसी को कोई प्राबलम है ये समाजिक समस्या का ही उपज है उसमें भी हम लोग कोशिश करेंगे क्योंकि ये नकसली हमारे भाई है सबको हम लोग कोशिश करेंगी कि इन सब चीजों को मिटाएं और समाज की मुके धारा से जुड़े और बहतर काम करें समाज में शांती का माहौल बनाने का काम करेंगे दमदान निर्मान का भरोजा लालस्टी टीमटी बार्स हर निर्मान के लिए उप्योद लालस्टी टीमटी बार्स रिष्टा मजबूती का